वो वाला जो face wash था ना, वो बिल्कुल बकवास है। ये वाला मुझे सर्दियों में सूट करता है, वो वाला मुझे गर्मियों में सूट करता है। ये वाला जो face wash है ये मुझे पहले सूट करता था लेकिन अब सूट नहीं करता। मतलब इतने सारे फेस वॉशेस मार्केट में अवेलेबल हैं लेकिन फिर भी हम दुखी हैं। तो आइए जानते हैं आज सुखी होने का एक नुस्खा जो कि मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं, इसलिए ध्यान से पूरी वीडियो को देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एंड बिलीव मी, अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो आप काफ़ी खुश होने वाले हैं, क्योंकि एक DIY can change it all. Face wash में अगर झाग ना हो तो फिर भी वो face wash करेगा क्या? हम्म, क्या आप जानते हैं कि पहले के ज़माने में मिट्टी से हाथ धोते थे? झाग नहीं, झाग नहीं बनता था तब। समझ में आया क्या? नहीं? आइए मैं समझाती हूँ। कैसन बा? नहीं नहीं, मजाक नहीं कर रही, सच में पूछ रही हूँ, how are you? नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं और बहुत खुश हैं। सबसे पहले मेरे प्यारे से सब्सक्राइबर्स को बहुत सारा thank you. आप लोगों ने मुझे इतना सारा प्यार थ्रू आउट द channel दिया है, जिसके लिए मैं आप सभी को बहुत सारा thank you बोलना चाहती हूँ। आप लोगों का प्यार, आप लोगों का विश्वास यही है जो preity prerna को इतना स्पेशल बनाता है। Thank you so very much from the bottom of my heart. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक DIY face wash share कर रही हूँ, जिसके यूजेज से आपकी स्किन तो काफी कमाल की हो ही जाएगी, लेकिन इसको यूज करने के बाद आपका जो सेटिस्फैक्शन लेवल होगा वो अनदर लेवल चला जाएगा। वो कैसे? क्योंकि इसके सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स नंबर वन नेचुरल हैं, नंबर टू खाद्य हैं और नंबर थ्री आपके किचन में हैं। जी हाँ, ये बहुत ही सिंपल है। मैंने इस पर्टिकुलर फेस मास्क को मात्र पाँच मिनट में रेडी किया है एंड बिलीव मी पांच ही इंग्रेडिएंट्स हैं। इसके यूजेज से आप काफ़ी ज़्यादा खुश होने वाले हैं। मेरे बहुत सारे ब्यूटीफुल से इंटरजेक्टर्स यहाँ पर आ सकते हैं जो ये कहेंगे कि नेचुरल प्रोडक्ट्स भी तो केमिकल होते हैं। जी हाँ, बिल्कुल केमिकल होते हैं, लेकिन as compare to the chemical products जो आप मार्केट से लेकर आते हैं और फिर उसको अपने स्किन में टॉपिकली यूज करते हैं, ये वाले केमिकल्स जो घर पर मौजूद हैं, हमारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स, ये उनसे कहीं ज्यादा बेहतर हैं, क्योंकि हमारी बॉडी इनको समझती है, हम इनको खाते हैं, ये अल्टीमेटली हमारा बॉडी का पार्ट बन जाती है and that's why they are far more important and most potent. आप सभी मेरी इस बात से सहमत होंगे कि हम एक ऐसी आधुनिक जीवन शैली जी रहे हैं जो कि काफी मोनोटोनस है। मोनोटोनस मतलब काफी एक जैसी है। हाथ धोने जैसी सिंपल सी चीज हम इतने सालों से एक ही तरह से करते आए हैं जब तक कि कोविड नहीं आया। तब हमें पता चला कि हमें अपने हाथों को काफी ज्यादा प्रॉपरली वॉश करना चाहिए। ऐसी ही एक चीज है face wash. जब तक कि अच्छे से झाग ना बन जाए और एक बहुत ही अच्छी खुशबू ना आ जाए, लगता ही नहीं कि face wash किया है।
आज मैं आप लोगों के साथ face wash से रिलेटेड एक बहुत ही सिंपल सी चीज शेयर कर रही हूँ and I really request you कि आप ब्रॉड माइंडेडली इस पर्टिकुलर चीज को सुनिए। अगर आपको ये चीज समझ में आ जाती है तो बिलीव मी, face wash को लेके आपका नजरिया कंप्लीटली चेंज होने वाला है। So this is the face wash जो मैंने घर पर प्रिपेयर किया है, आप देख सकते हैं। It is a powder. जी हाँ, इसको आपको एयर टाइट कंटेनर में रखना होता है। ये खाली कॉफी की डब्बी थी मेरे पास तो मैंने उसमें स्टोर किया है। प्रेफरेबली आप कांच की बॉटल में ही स्टोर कीजिए इन चीज़ों को। And it is something like this. जी हाँ, ये पाउडर है और खुशबू तो आप पूछिए ही मत। मैं I really feel like washing my face all the time क्योंकि इतनी अच्छी खुशबू इसमें आती है। ऑल्सो ये झाग नहीं बनाता। जी हाँ, that's what I wanted to convey कि face wash का मतलब झाग नहीं है, क्योंकि इससे झाग नहीं बनेगा, लेकिन ये काफी चिकना हो जाएगा because of one of the ingredients in it, और उस चिकनाई की वजह से ये सारा का सारा ऑयल, डर्ट, पोल्यूशन आपके चेहरे से कंप्लीटली हटा देगा। आपका चेहरा एक तो क्लीनेस्ट हो जाएगा फॉर श्योर, एंड सेकेंडली आपकी स्किन इतनी ज्यादा रेजुविनेटेड हो जाएगी that you are going to feel कि भैया हमें ये पहले क्यों नहीं पता था। इट्स ओके, इट्स ओके, आप पता है ना, ट्राई कीजिए। टॉकिंग अबाउट द बेहतरीन ingredients of this face wash, सबसे पहला इंग्रेडिएंट है बेसन। बेसन के बारे में मैं आप लोगों के साथ विस्तार में बात कर चुकी हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले तो SUBSCRIBE कर लीजिए, और दूसरी बात, इस पर्टिकुलर वीडियो को आप डेफिनेटली देखिए क्योंकि यहां पर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था कि बेसन आपकी स्किन के लिए, आपकी बॉडी के लिए कितना कमाल का है और क्या मजेदार रिजल्ट ये देता है। बेसन का जो क्लेंजिंग एक्शन होता है आपकी स्किन के लिए, इसको कोई बीट कर ही नहीं सकता। मैं आपको कहती हूं कि अगर आपकी स्किन पे किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी है, शन एवरीथिंग और सिर्फ बेसन से मुंह धोइए और देखिए फिर क्या मैजिक होता है, क्योंकि बेसन आपकी स्किन के पीएच को बैलेंस करके उसे एग्जैक्टली वही कर देता है जो वो होना चाहिए। That means besan is kind of a reminder for your skin कि please behave yourself. Second ingredient is your chandan. मैंने अपनी लास्ट वीडियो में चंदन बोला और बहुत सारे लोगों ने लिखा कि चंदन क्या होता है। आई वाज सरप्राइज्ड कि आपको नहीं पता है क्योंकि मुझे चंदन का कोई और नाम नहीं मालूम है। Chandan is sandalwood powder. Sandalwood powder की खुशबू, मतलब अभी भी जब मैंने नाम ले लिया है और आप लोगों को ध्यान आ गया होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि क्या खुशबू इसकी है, क्योंकि सैंडलवुड में एक कूलिंग सेंसेशन है। सैंडलवुड आपकी स्किन पर किसी भी तरह का ड्राइनेस और डैमेज जो हो चुका है उसको रिपेयर करता है, आपकी स्किन को सूद करता है, उसे कंफर्ट करता है ताकि वो अच्छे से you know अपने आप को डिवाइड कर सके। सेल डिवीजन हमारे चेहरे पर हमेशा चलता रहता है स्किन में।
तो उसको ठीक से कंडक्ट करने के लिए chandan could be a beautiful reminder and that too every day, that's amazing. Third ingredient is your coffee. Coffee सिर्फ सुबह आपको ही एनर्जाइज नहीं करती, अगर वो आपके face wash में हो तो वो आपके स्किन सेल्स को भी एनर्जाइज करती है। skincare सीरीज में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूं कि कॉफी आपकी स्किन के लिए कितना कमाल की चीज हो सकती है अगर आप इसको ढंग से इस्तेमाल करें। इस face wash में कॉफी के छोटे-छोटे ग्रैन्यूल्स एज अ स्क्रब का काम करते हैं और इसका जो कैफीन कंटेंट है ये आपके स्किन के सेल्स को इतना ज्यादा ब्राइटन एंड लाइटन कर देता है that you are going to be really amazed. And इस face wash में कॉफी का प्रेजेंस इज अनदर लेवल खुशबू also. Fourth ingredient is your wild turmeric और कस्तूरी हल्दी। नाम से पता चल रहा है कस्तूरी का मतलब होता है खुशबू। इतनी खुशबू इस हल्दी में होती है that I really can not tell you. आपके जितने भी जो शादी के सेरेमनीज होते हैं उनमें जो उपटन बनता है, जो हल्दी सेरेमनीज होती हैं, उनमें कस्तूरी हल्दी का ही इस्तेमाल होता है। हल्दी हमारे एग्जिस्टेंस के लिए कितनी ज़रूरी है ये आप पढ़िए और अमेज्ड हो जाइए। आप हल्दी के बारे में जितना पढ़ेंगे आपको कम ही लगेगा, क्योंकि हल्दी एक वरदान हो नहीं सकती है, वरदान है हमारे एग्जिस्टेंस के लिए। हल्दी इज समथिंग मैजिकल, एंटीसेप्टिक है, एंटी फंगल है, आपकी बॉडी के लिए एंटी इन्फ्लेमेटरी है, एंटीऑक्सीडेंट है एंड क्या नहीं है। हल्दी इज एवरीथिंग। हल्दी का कंजम्पशन इंडियन हाउस होल्ड्स में तो हर दिन ही होता है, लेकिन कस्तूरी हल्दी को खाया नहीं जाता। कस्तूरी हल्दी में होती है खुशबू और ये होती है बहुत ही कड़वी, इसीलिए इसका टॉपिकल एप्लीकेशन किया जाता है वुंड्स में। अगर आपको कोई घाव हो गया है तो आप समझ रहे हैं कि अगर इंटरनल बॉडी में भी कोई परेशानी है तो हल्दी इज अ मैजिक। हल्दी आपकी स्किन को अंदर से बाहर से आपकी बॉडी को इंटरनली इतना एनर्जाइज कर देती है, इतना खूबसूरत बना देती है that I can not tell you. मैं इस पर्टिकुलर face wash के जितने भी इंग्रेडिएंट हैं इनके ऊपर सेपरेट वीडियोस कर सकती हूँ, इतना ज्यादा पावरफुल ये हैं। तो इस face wash के चार इंग्रेडिएंट्स के बारे में मैं आपसे डिटेल में बात कर चुकी हूं और आपको समझ में आ चुका है कि ये face wash कितना पावरफुल है। लेकिन face wash अभी बाकी है मेरे दोस्त। Fifth ingredient is your मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी की जो एबिलिटी है आपके फेस से, आपके स्किन से ऑयल को एक्सट्रैक्ट करने की, इतना पावरफुल कोई भी और इंग्रेडिएंट इस face wash में नहीं है। लेकिन मेरे कुछ प्यारे से इंटरजेक्टर्स यहाँ पर होंगे जो कहेंगे कि ऑयली स्किन के अलावा मुल्तानी मिट्टी is not good for any other skin, multani mitti should not be used in the winter season. देखिए, हम मुल्तानी मिट्टी का एप्लीकेशन एज अ मास्क नहीं कर रहे हैं, ये टॉपिकली आपकी स्किन पर ज्यादा देर के लिए नहीं रहेगा। मुल्तानी मिट्टी होती है चिकनी, जिसकी वजह से आपका जो face wash है वो काफी स्लिपरी हो जाएगा और आप लोगों को झाग तो नहीं पर वो जो स्लिपरी फीलिंग है अपने फेस पर वो फील होगी एंड इसके लिए आप मुल्तानी मिट्टी का यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं। हाउएवर, अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप इन पांचों में से किसी भी चीज को स्किप कर सकते हैं। चार चीजें या तीन चीजें अपने आप में ही इस face wash को उतना ही पावरफुल रखेगा, नो प्रॉब्लम।
For the preparation of the face wash आपको लेना है एक बोल। इसमें आपको लेना है two tablespoon of besan, two tablespoon of chandan powder, one tablespoon of coffee, one tablespoon of wild turmeric and one tablespoon of multani mitti. इनमें से आप जिस भी चीज़ को हटाना चाहते हैं आप बिल्कुल हटा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड इसके बाद आप इसको अच्छे से स्टर कर लीजिए। स्टर आपको तब तक करना है जब तक कि सारे के सारे पाउडर मिलकर एक सार ना हो जाए, एक जैसे ना हो जाए। इसकी खुशबू इतनी बेहतरीन है कि मैं आपको नहीं बता सकती। यहाँ पर यूज होने वाले इंग्रेडिएंट्स में से बेसन की अपनी कोई पिक्यूलर खुशबू यहाँ पर नहीं होगी क्योंकि ड्राई पाउडर है। कॉफ़ी की खुशबू होगी लेकिन कम होगी, लेकिन डोमिनेंटली यहाँ पर इस मिक्सर में जो आपको खुशबू आने वाली है वो होगी एक तो आपके चंदन पाउडर की जो कि काफी खूबसूरत होगी, और दूसरी होगी कस्तूरी हल्दी की। ये दोनों ही नेचुरल खुशबू हैं, इनमें कोई परफ्यूम नहीं है। एंड बिलीव मी, जब आप इसको मिक्स करेंगे तो कमाल की खुशबू आने वाली है, और जब आप अप्लाई करेंगे तब तो और भी ज्यादा रिफ्रेशिंग होगा जब आप इसको यूज करेंगे। For the application it is very very simple. सबसे पहला स्टेप, आप अपने चेहरे को भिगा लीजिए, डैम्प कर लीजिए, स्प्लैश कर लीजिए पानी को, एंड then आप थोड़ा सा face wash अपने हाथ में ले लीजिए। इनिशियली आप ज्यादा लेंगे, लेकिन बिलीव मी जब आप करने लग जाएंगे और आदत में आ जाएंगे तो एक चौथाई चम्मच से भी कम का इस्तेमाल होता है पूरे के पूरे चेहरे के लिए। आप इसमें थोड़ा सा you know face wash लीजिए, अपने हाथों से लीजिए। I start with doing it my nose. मैं अपनी नोज को अच्छे से you know clean करती हूँ, द साइड्स एंड एवरीवेयर, क्योंकि साइड्स में ज्यादा डिपोजिशन होता है। बहुत सारे लोग लिखते हैं कि हमारे नोज और माउथ के अराउंड डार्कनिंग हो जाती है। उसका एकमात्र रीजन होता है कि हम अपने face wash को ऐसे ऊपर ऊपर टॉपिकली करते हैं, वॉश के और चल दिए। लेकिन इस face wash से आप ये नहीं कर सकते क्योंकि झाग तो बनने वाला है नहीं। आपको अपने चेहरे के हर एज को प्रॉपरली क्लीन करना होगा, and that's where your actual alertness about your face comes in. तो आप इसको अच्छे से अपनी नाक पर लगाएंगे, प्रॉपरली you know scrub करेंगे। कॉफी स्क्रब कर रही है, आपका जो चंदन है वो आपके पिगमेंटेशन पे काम कर रहा है, स्मूथ कर रहा है आपकी स्किन को, एंड बेसन you know सारा डर्ट हटा रहा है आपके चेहरे से, मुल्तानी मिट्टी ऑयल इरेडिकेट कर रही है। So all the things are working beautifully on your skin. आप अपने चेहरे को अच्छे से रब कीजिए, you know your cheeks, under your eyes, क्योंकि हम इसे सुखाएंगे नहीं तो under eye it is absolutely fine, don't worry about it. And अपने आईब्राउज, अपने पूरे के पूरे माथे पे, चिन पे, अपनी गर्दन पे अच्छे से इसको वॉश कीजिए, and then splash your water and clean your face. Believe me, हर दिन जब आप अपने अपने चेहरे को इतना थॉटफुली और इतना ढंग से क्लीन करेंगे ना, विद इन अ वीक आपको दिख जाएगा कि आपका चेहरा एकदम क्लीन है, आपको किसी क्लीनअप की जरूरत नहीं है। हम सभी को यू नो महीने में एक बार हम क्लीनअप कराने की कोशिश करते हैं, आपको किसी क्लीनअप की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने छह महीने से किसी face wash का इस्तेमाल नहीं किया है, मैं इसी को यूज कर रही हूं। मैंने कोई क्लीनअप नहीं कराया, मैंने कोई फेशियल नहीं कराया, मैं कभी पार्लर नहीं गई इन पास्ट, जब से लॉकडाउन लगा, इट इज लाइक मार्च, मैं अभी तक पार्लर नहीं गई हूं। It is just this face wash that I did not require. मुझे लगा कि मुझे जरूरत ही नहीं है क्योंकि फेस इतना नीटली क्लीन हो रहा था that I was, I am really happy. लेकिन कंप्लीटली इसको इस्तेमाल किया है, इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने लेदर वाला या जो केमिकल बेस्ड बाहर के फेस वॉशेज होते हैं उनको इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है, ऐसा नहीं है। जब भी मुझे बाहर जाना होता था and I could not carry this D I Y, though I carried it but I could not use it क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा यू नो दोनों हाथ लगते हैं ऑल ऑफ दोज थिंग्स. तो बाहर ट्रैवल करने के लिए these are like really handy. So currently I am using this Soul Tree nut grass face wash. अगर आप भी इस्तेमाल करना चाहें तो I am liking it for oily skin people, तो काफ़ी अच्छा है एंड आप ये भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन मैंने थ्रू आउट सिर्फ इसको इस्तेमाल किया है and I am really happy with it. You should also give it a try. आप इसको बनाएंगे, I am hundred percent sure, और आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे क्योंकि ये आपकी स्किन को जो वाइब्रेंस दे देता है ना, जो ग्लो दे देता है, हर दिन आपको लगेगा आपने फेशियल किया है, ये इतना वाइब्रेंस आपके चेहरे को दे देता है। So do give it a try. और आप सबको ड्रिल मालूम है, आप इसको बनाएंगे, लगाएंगे, खुश हो जाएंगे और फिर वापस आके हम सबको बताएंगे कि आपके लिए ये रेमेडी कैसी रही। So this was it for this video. I hope you liked it. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। Show some love and share it with your friends and family. Let them know that there is somebody called Preity Prerna who is sharing such lovely remedies for all of you. I'll see you all in the next video with something very exciting for you. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और preity prerna के चैनल से बने रहिए। रहे न रहे हम महका करेंगे, बनके कली बनके सबा बागे बहार में। रहे न रहे हम, जब हम न होंगे तो हमारी वीडियो पे तुम रुकोगे चलते चलते।